Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, मैं ऋतुवा स्वागत करती हूँ एक बार फिर से अपने चैनल में आपका। तो फ्रेंड्स, ये देखिए कितना ब्यूटीफुल सा neckdesign है, विंटर के लिए स्पेशल ये डिज़ाइन है। तो ये बहुत ही आसानी से मैंने घर में बनाया है, तो आज इसका वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आप इसको कुर्ती में या फिर टॉप में किसी में भी बना सकते हैं। तो ये बहुत ही trendy लगता है। ये देखिए, ऐसे आप इसको तीन तरह से स्टाइल कर सकते हैं। एक तो आप इसको ऐसे ही खुला छोड़ सकते हैं और एक आप ऐसे इसको टाई कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, एक आप इसको अपनी जैकेट के नीचे पहन सकते हैं। जैकेट को ओपन छोड़ के ये नीचे से पहना हुआ बहुत trendy लगता है। तो ये देखिए, ये बिल्कुल मीडियम साइज़ का लॉन्ग टॉप है, मैंने क्रिएट किया है। ये हमारा गर्म फैब्रिक में है, विंटर के फैब्रिक में। तो विंटर में ये गले का डिज़ाइन बहुत खूबसूरत लगता है पहना हुआ, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी आसानी से और सफाई से मैंने इसको घर पे बनाया है। तो आज इसका वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि कैसे आसानी से मैंने इस टॉप को क्रिएट किया है। तो फ्रेंड्स, इसका फुल ट्यूटोरियल टॉप का अगर आपको देखना है तो वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको इसका neckdesign ही बताऊंगी, क्योंकि अदरवाइज़ ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो इसमें हम neckdesign देखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं। ये मैंने कुर्ती कट की है। सबसे पहले ब्रॉडनेस इसकी तीन इंच लेंगे और जो इसका यहाँ से साढ़े तीन इंच लेके ये मार्किंग कर देंगे और इसको शेप दे देंगे गोलाई की। ब्रॉडनेस तीन इंच होगी और इसकी जो <clears throat> नीचे की ओर जो गले की गहराई है वो साढ़े तीन होगी। तो नीचे का जो हिस्सा है वो हम निकाल देंगे और नीचे से जो we cut देने के लिए हम थ्री इंच और नीचे लेंगे गहराई, और यहाँ से हम लेंगे एक हाफ इंच। तो हाफ इंच से हम यहाँ पे वी शेप दे देंगे। और फ्रेंड्स, जहाँ पे हमने मार्किंग की है वहाँ से हम ऐसे करके कट कर देंगे। पहले we cut करेंगे और फिर जो हमारी गोलाई है गले की उसको कट कर देंगे। तो ये देखिए, ये कितना ब्यूटीफुल सा पैटर्न हमारा जो है कट के रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स, पीछे के गले में भी पहले तीन इंच हम इसकी ब्रॉडनेस रखेंगे और एक इंच सिर्फ लेंगे गहराई। तो बस यहाँ से हम इसको गोलाई में शेप दे देंगे और इसको भी कट कर देंगे। बस इसकी गले की इतनी सी cutting है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको कैसे हमें स्टिच करना है। तो ये फ्रेंड्स, ये फ्रंट का पार्ट है हमारा गले का। तो सबसे पहले तो जो we cut हमने दिया है, सबसे पहले हम इसको करेंगे, मगजी लगाएंगे इसकी। तो इसके लिए आपको छोटा सा फैब्रिक का पीस सेम यही चाहिए होगा। ये देखिए, जो गले की मैंने cutting की हुई है ये देखिए फ्रेंड्स, जो गले की cutting की है उसी के अंदर से जो निकला हुआ है पीस उसको ही हम यूज़ कर लेंगे। यहाँ पे हमें थोड़ा सा ही फैब्रिक चाहिए। सबसे पहले हम नीचे का जो है हमारा ये जो पीस है इसको सीधा बिछाएंगे और हमारा जो गले का है उसको उल्टा। आप ध्यान से देखें, नीचे का सीधा है, ऊपर का उल्टा। ऐसे ही आप लगाएं। तो इसको आप अगर तो सिलाई लगा सकते हैं तो ऐसे ही लगा लीजिए, अदरवाइज़ अगर आप बिगनर हैं तो आप ऐसे पिन से इसको पहले सिक्योर कर दें। दो साइड्स पे लगाएं और एक नीचे, कि आपका जो अच्छे से जम जाए, हिले ना। तो ये हम यहाँ पे एक सिलाई लगाएंगे सबसे पहले। यहाँ से पक्के करते हुए वी शेप में सिलाई लगा देंगे। ये हमारी सिलाई लग गई है वी शेप में। और अब हम जो पिन्स हैं उनको निकाल देंगे और बीच का जो हमारा फैब्रिक है एक्स्ट्रा उसको कट कर देंगे। और सिर्फ जो वी है यहाँ पे एक कट लगाएंगे, सिलाई बीच में नहीं कटनी चाहिए, थोड़ा सा कट लगाएंगे। और अब हम इसको सीधा कर लेंगे। तो बाकी जो बचा हुआ फैब्रिक है उसको अच्छे से, ये देखिए, थोड़ा सा छोड़ते हुए बाकी का हम कट कर देंगे। थोड़ा सा इसलिए छोड़ेंगे कि अंदर की तरफ हमें टर्न करना है और सिर्फ उतना ही छोड़ेंगे। तो अब फ्रेंड्स हम इसको टर्न कर देंगे अंदर की तरफ। अब फिर हम शर्ट के पीस को उल्टा करेंगे और यहाँ से फोल्ड करते हुए इसको सिलाई लगा देंगे, टर्न करते हुए। बड़े ध्यान से सफाई से ये सिलाई हम लगाएंगे क्योंकि ये थोड़ी सी विजिबल होगी फ्रंट साइड पे। तो सेम कलर का थ्रेड यूज़ करना है इसमें। यहाँ से वी शेप देते हुए फोल्ड करते हुए हम ये सिलाई जो है वो कंप्लीट कर देंगे। ये हमारी जो सिलाई है वो कंप्लीट हो चुकी है। ये देखिए, बहुत ब्यूटीफुल सा वी शेप हमारा निकल के आ गया है। इसको बड़ी सफाई से बनाना है। तो फ्रेंड्स अब हम कंधे की सिलाई दोनों लगा के दोनों जो हमारा फ्रंट और बैक का पार्ट है इनको आपस में जोड़ देंगे neckdesign बनाने से पहले।
यहाँ से डबल सिलाई लगा के हम दोनों कंधे की सिलाई तो ये दोनों पार्ट्स को आपस में जोड़ देंगे। ये दूसरी तरफ भी सेम वैसे ही। तो ये हमारी डबल सिलाई करके ये दोनों कंधे की सिलाई लग के ये जो दोनों पार्ट जो हैं फ्रंट और बैक का, ये आपस में जुड़ चुके हैं। तो अब हम देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा गले का जो पैटर्न है वो रेडी है। तो अब हम इसमें टाई कैसे ऐड करेंगे, ये देखिए मैंने लंबे का लंबा पीस एक कट करके रखा हुआ है। तो ये मैं आपको बताती हूँ फ्रेंड्स, मैंने तो काफ़ी लंबा बनाया है, जितना लंबा ये हो उतना अच्छा लगता है। ये 57 इंच और उससे ऊपर 20 इंच और है, जो कि टोटल हमारा 77 इंच बन जाता है। मैंने 77 इंच की ये रखी है लेंथ, तो आप चाहें तो 57 तक भी रख सकते हैं। और 4 इंच इसकी वेड्थ है। ये ऐसे पीस साइड से मैंने निकाला था। तो फ्रेंड्स ये लंबा का लंबा पीस निकालने के लिए मुझे जोड़ डालना पड़ा है, क्योंकि ये दो पीस थे, तो मैंने ये जोड़ हमारा बिल्कुल पीछे आ जाएगा, नज़र नहीं आएगा। पीछे के गले में हम सबसे पहले कट लगाएंगे सेंटर में, और जो हमारा जोड़ है, अगर तो जोड़ है तो जोड़ मिला लो, अगर अदरवाइज़ आप उसके भी सेंटर में एक कट लगा के तो बिल्कुल सेंटर को जोड़ते हुए एक साइड पे हम ऐसे पिंस लगा लेंगे, ताकि हमें बिल्कुल इक्वल मिले जो हमारा फ्रंट का जो बनेगी हमारी टाई। तो फ्रेंड्स अब हम इधर से स्टार्ट करेंगे, जो हमारा वी था वहाँ से स्टार्ट करेंगे। शर्ट का नीचे का कपड़ा सीधा होना चाहिए और जो हमारा ऊपर टाई का है वो उल्टा होना चाहिए, ये ध्यान रखना है। और इसको सारी गोलाई में हम ऐसे सिलाई लगा देंगे। विंटर के लिए ये बहुत बेस्ट आइडिया है, क्योंकि इससे एक तो आ, सर्दी कम लगती है और बंद गले वैसे भी अच्छे लगते हैं विंटर के टॉप में या फिर कुर्ती में। आप इसको लॉन्ग कुर्ती में भी बना सकते हैं और टॉप में भी बना सकते हैं। बहुत ब्यूटीफुल लगता है, आजकल बहुत ट्रेंड में है ये neckdesign और बहुत आसान भी है। अगर आप ये वीडियो ध्यान से देखें तो आप घर में इसको बड़े आराम से बना सकते हैं।
फ्रेंड्स, इसकी फुल कुर्ती की वीडियो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप फुल वीडियो जो है cutting एंड stitching की डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। बहुत ब्यूटीफुल ये कुर्ती बनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारी गोलाई में हमने ये अटैच कर दिया है सबसे पहले, और ये कुछ इस तरह से हमारे सामने आया है, देखिए। तो अब फ्रेंड्स बहुत ध्यान से देखिए कि अब हमें क्या करना है। अब हमें ये, ये देखिए उल्टा ऐसे, सीधा नहीं बिल्कुल उल्टा पकड़ना है। इसको टर्न करते हुए ये सिलाई यहाँ तक, जहाँ वी से हमने स्टार्ट किया था, ये सिर्फ यहाँ तक सिलाई आएगी हमारी। आप ध्यान से देखिए मैंने कैसे लगाई है। ये सारा उल्टा करते हुए सबसे पहले तो हम यहाँ से थोड़ी सी शेप देंगे, कॉर्नर कट करके त्रिकोण शेप बना देंगे, और फिर हम यहाँ से डबल सिलाई करते हुए ये पूरी सिलाई इसके ऊपर लगा देंगे। जहाँ से हमने वी नेक से गले का स्टार्ट किया था वहाँ तक। ये ओनली जो हमारी टाई है इस पे ही हमें लगानी है। ये देखिए, ये यहाँ तक, सिर्फ यहाँ तक ज्वाइन करना है हमें। ये, ये देखिए जहाँ हमारा वी गला है सिर्फ वहाँ तक ही ये सिलाई लगानी है, और यहाँ से पक्का कर देना है, डबल कर देना है। और सेम दूसरी तरफ भी ऐसे ही उल्टा करते हुए, ये देखिए एक तरफ हो गया है हमारा। ये उल्टी ही बनानी है जो पट्टी है, ये देखिए इसको भी हम ऐसे उल्टी तरफ टर्न करते हुए सेम उसी प्रोसीजर से यहाँ पे भी पहले कट लगाएंगे, त्रिकोना कर देंगे नीचे का साइड, फिर और ज़्यादा अच्छा लगता है टाई बना हुआ। तो यहाँ से भी डबल सिलाई करते हुए हम ये सारी सिलाई लगा देंगे। तो ये दोनों तरफ की सिलाई मैंने लगा दी है आपके सामने, ये उल्टा है अभी। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इसको हमने कैसे सीधा करना है। ये कोई भी आप पेंसिल ले लें या कोई भी शार्प थिंग लें जिससे कि ये सीधा हो सके। तो ये अंदर की तरफ सारा करते हुए जैसे हम डोरी को टर्न करते हैं सेम वैसे ही ये तो बहुत आसानी से हो जाती है टर्न। तो ये देखिए जहाँ से जहाँ तक सिलाई है ये यहाँ से बाहर आ गया है। तो अब हम इसको सारे को खींच देंगे और ये देखिए ये कितनी आसानी से टर्न हो गया है हमारा जो टाई है। और सेम वैसे ही दूसरी तरफ से भी हमें इसको टर्न कर लेना है सबसे पहले। ये देखिए इसको भी ऐसे ही टर्न कर लेना है। यही डिज़ाइन आप स्लीव्स पे भी बना सकते हैं। ये दोनों ये देखिए टर्न हो चुके हैं। और अब मैं आपको बताती हूँ कि ये जो गले का फैब्रिक है इसको हम कैसे एक कॉलर की शेप देंगे बैन की तरह सफाई से। तो इसके लिए ये देखिए शर्ट को उल्टा कर लेना है और जहाँ से हमारा वी गले का पैटर्न है, जहाँ से हमने शुरू किया था वहीं पे इसको ये देखिए ये जो सिलाई है हमारी उसके ऊपर ऐसे टर्न करते हुए बड़ी सफाई से, ये हमारी टाई की सिलाई तो लगी हुई है, वहाँ से छोड़ के उससे आगे जहाँ से हमारा वी नेक शुरू शुरू होता है वहाँ से ये सिलाई शुरू करेंगे। तो इसको बिल्कुल जो हमारी नीचे गले की सिलाई है उसके ऊपर फोल्ड करते हुए बड़ी सफाई से इक्वल करते हुए लगाते जाना है। बस ये हमने स्टार्ट कर लिया और अब ऐसे ही इक्वल करते बराबर करते हुए नीचे गले की सिलाई के ऊपर ये सिलाई लगा देनी है। सारे ऐसे ही आपको घुमाते हुए ये सिलाई को कंप्लीट करना है। ये देखिए कितनी अच्छी से सफाई से ये लग रहा है हमारा। जो सिलाई है गले की वो बिल्कुल हाइड हो जाती है इसमें अंदर की तरफ करके और ऊपर सिलाई लगानी है। तो दोनों तरफ से बहुत सफाई से ये गला बन जाता है। कोई तुरपाई करने की ज़रूरत नहीं, हैंड स्टिच की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बहुत आसान है इस गले को घर में बनाना। तो बड़े ध्यान से आप ये वीडियो बना के देखें, आसानी से घर में ये पैटर्न बना सकती हैं। तो बस ये यहाँ तक हमारी सिलाई जो है कंप्लीट हो गई है। इसको यहाँ से डबल कर दें और अब इसको हम सीधा करके देखेंगे।
ये देखिए हमारा जो गला है ऑलमोस्ट रेडी है। इसको अब प्रेस की मदद से आप इसको अच्छे से बिठाएं टाई को, और ये बहुत ब्यूटीफुल लगेगा। तो देखा फ्रेंड्स कितना आसान है इस neckdesign को घर में बनाना, और ये बहुत trendy ब्यूटीफुल लगता है टॉप में या फिर कुर्ती में। तो फ्रेंड्स होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए, और फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप और भी ऐसे trendy डिज़ाइन सीखना चाहती हैं। तो फ्रेंड्स ऐसे अच्छे अच्छे टॉप क्रिएट करने के लिए, और इस टॉप की वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले टाइम में आपको अच्छी अच्छी और trendy kurtis and neck design बनाने में सिखा सकूं। तो बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में किसी और अच्छे से टॉपिक के साथ। इस ब्यूटीफुल, अ, कुर्ती को बनाने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक देख सकते हैं। तो bye bye friends, take care.